Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में जो हम class 8 के computer के chapter 8 के कुछ और टॉपिक को डिस्कस करेंगे। और ये जो है इस चैप्टर का पार्ट 2 है। इससे पहले मैं इस चैप्टर का एक पार्ट बना चुका हूँ। अगर आप लोगों ने वो पार्ट नहीं देखा है तो आप लोग उसको देख लेना। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं इस chapter 8 के कुछ और टॉपिक्स को। तो लास्ट वीडियो को हमने यहाँ पे एंड करा था, जो पार्ट 1 था हमारा इस चैप्टर का, उसको हमने यहाँ पे एंड करा था। हम डिस्कस करने वाले थे while loop को। तो चलिए बात करते हैं while loop की। तो देखिए, while loop जो होता है वो आपका कंडीशनल लूप होता है, जो कि आपका एग्जीक्यूट करवाता है कुछ स्टेटमेंट को, कुछ ब्लॉक्स को, जब तक कि कोई स्पेसिफिक कंडीशन जो होती है वो आपकी ट्रू रहती है। मतलब कि जो हमारा while loop होता है वो एक तरीके से कंडीशन पे वर्क करता है। जब तक कंडीशन आपकी ट्रू रहती है तब तक जो है ये आपके कुछ स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करवाता रहता है। तो चलिए इसके सिंटैक्स की बात कर लेते हैं। तो देखिए ये रहा इसका सिंटैक्स। तो सिंटैक्स में क्या है, सबसे पहले आपका इनिशियलाइजेशन वाला पार्ट रहता है, उसके बाद में आप while loop लगाते हैं, मतलब कि वाइल लिखते हैं, और यहाँ पे जो है आपकी कंडीशन रहती है, देन आपके कॉलन आ जाते हैं, मतलब कि यहाँ से जो है आपकी बॉडी डिफाइन हो जाती है कि जो लूप की बॉडी है वो यहाँ से डिफाइन होगी। और यहाँ पे जो है इस बॉडी के अंदर जो भी स्टेटमेंट आप एग्जीक्यूट करवाना चाहते हैं वो आप देते हैं। तो यहाँ पे आपके स्टेटमेंट आ जाते हैं और यहाँ पे जो भी वेरिएबल होता है उसमें अपडेशन होता है। तो चलिए इसको और क्लियरली एग्जाम्पल समझते हैं। एक प्रोग्राम लेते हैं। यहाँ पे मान लीजिए हम चाहते हैं 10 natural नंबर्स को प्रिंट करना यूजिंग while loop. तो इस काम को किस तरीके से करेंगे, देखिए इस काम को करने के लिए ये रहा कोड। तो इस कोड में देखिए मैंने क्या करा है, यहाँ पे सिंपली लिखा है I इक्वल 0। तो ये जो हमारा इनिशियलाइजेशन पार्ट यहाँ पे हो गया। इसके बाद में देखिए यहाँ पे while loop लगाया, मैंने लिखा है वाइल और लिखा है आई लेस देन और इक्वल 10। तो इस स्टेटमेंट का मतलब ये है कि ये जो लूप है वो आपका तब तक चले जब तक कि जो आई वेरिएबल है इसकी वैल्यू 10 से लेस देन हो या फिर 10 के बराबर हो। मतलब कि जब तक 10 से नीचे रहेगी वैल्यू या फिर 10 के बराबर होगी तब तक ये आपका लूप चलता रहेगा। और जब ये लूप चलेगा तो इसके अंदर जो भी स्टेटमेंट यहाँ पे पड़े हुए हैं वो एग्जीक्यूट होंगे। अब इसके अंदर स्टेटमेंट क्या है, यहाँ पे देखिए सिंपली आई को प्रिंट करा है और उसके बाद में देखिए यहाँ पर आई की वैल्यू को चेंज कर दिया गया है। तो सिंपली क्या आउटपुट आएगा, यहाँ पे जो इसका आउटपुट होगा वो आपका इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये आउटपुट आपको देखने को मिलेगा। ये आउटपुट क्यों आ रहा है, क्योंकि देखिए पहले जो आई की वैल्यू है 0 है, तो यहाँ पर कंडीशन चेक होगी कि आई की वैल्यू जो है वो लेस देन और इक्वल 10 है या नहीं है, तो कंडीशन आपकी ट्रू हो जाएगी और कंडीशन ट्रू होगी तो ये लूप चल जाएगा। और जैसे ही लूप चलेगा तो यहाँ पे प्रिंट कर दिया है आई, तो आई की वैल्यू क्या है 0, तो यहाँ पे देखिए 0 आउटपुट में आ गया। इसके बाद में देखिए इसमें कर दिया है 1 प्लस, मतलब बोला है कि जो आई की वैल्यू 0 है उसमें क्या करो, आप आई की वैल्यू में प्लस कर दो 1 और प्लस करने के बाद में उस आई वाले वेरिएबल में ही स्टोर कर दो। तो यहाँ पर अब आई की वैल्यू 1 हो जाएगी। नेक्स्ट टाइम जब 1 होगी तो यहाँ पर कंडीशन चेक होगी कि यहाँ पे जो है लेस देन अभी भी, और लेस देन है तो इसका मतलब लूप चल जाएगा और यहाँ पे देखिए आपका आई की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। तो इस तरीके से हमारी क्या हो रही है, हर बार में जो है यहाँ पे प्लस वन होता चला जाएगा और यहाँ पे एक नंबर इंक्रीमेंट होता चला जाएगा। आउटपुट में देखिए आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा।
जब लास्ट टाइम पे यहाँ पे टेन वैल्यू हो गया आई की, तो उसके बाद में देखिए यहाँ पे जब प्लस वन हो जाएगा तो यहाँ पे इलेवन हो जाएगा और इलेवन के केस में ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। जैसे कंडीशन फॉल्स होगी ये लूप आपका एंड हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे देखिए आपको जीरो से लेके टेन तक आउटपुट देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से आपका लूप वर्क कर रहा है। तो देखिए इस प्रोग्राम को मैं जल्दी से आपको चला के भी दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे इसको कॉपी कर लेता हूँ, ये मैंने कॉपी कर लिया। अब देखिए आईडीएल में चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे करते हैं, तो उस कोड को कर देता हूँ मैं यहाँ पे पेस्ट, ये मैंने पेस्ट कर दिया। इसको कंट्रोल एस से सेव करके अब मैं इसको रन करता हूँ। यहाँ पे देखिए रन कर दिया मैंने। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जीरो से लेके टेन तक के नंबर हमारे प्रिंट हो गए हैं। तो आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा किस तरीके से प्रोग्राम वर्क कर रहा है। अब देखिए कुछ और प्रोग्राम देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट प्रोग्राम रहा तो इसमें बोला गया है कि प्रिंट करो square of numbers between ten to twenty, मतलब कि टेन से ट्वेंटी तक के जो नंबर है उनका स्क्वायर आपको प्रिंट करवाना है। तो इस काम को हम किस तरीके से करेंगे, तो देखिए इस काम को करने के लिए ये रहा आपका कोड। अब इस कोड में देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए हमने क्या करा है, सबसे इनिशियल जो वैल्यू ली है वो टेन ली है, क्योंकि हमें जो है टेन से ट्वेंटी तक का स्क्वायर प्रिंट करवाना है। तो टेन जो है यहाँ पे इनिशियल वैल्यू ले ली गई है। और उसके बाद में देखिए यहाँ पे कंडीशन लगा दी है, मतलब कि हमने लूप लगा दिया है, लिखा है while I less than twenty, मतलब कि जो है ट्वेंटी से जब तक कि आई की वैल्यू रहे कम तब तक हमारा क्या हो, ये लूप चलता रहे। तो यहाँ पे देखिए टेन से ट्वेंटी तक बोला गया है, मतलब कि टेन से लेके ट्वेंटी के बीच में, ट्वेंटी को नहीं बोला गया है। तो ट्वेंटी के बीच में मतलब नाइनटीन तक आपको लेना है। तो यहाँ पे क्या होगा, सबसे फर्स्ट टाइम में जब आपका लूप चलेगा तो आई की वैल्यू आएगी टेन, और टेन के केस में क्या हो रहा है, हमारी कंडीशन यहाँ पे ट्रू हो जाएगी, क्योंकि आई की जो वैल्यू है टेन वो लेस देन ट्वेंटी है। तो ये लूप चल जाएगा और जैसे ही लूप चलेगा तो इसके अंदर का कोड चलेगा। अब कोड में क्या बोला गया है, कोड में बोला गया है आई इंटू आई, मतलब कि टेन इंटू टेन हो जाएगा। सिंपल सी बात है, यहाँ पे टेन इंटू टेन तो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए मैं आपको आउटपुट दिखा देता हूँ। यहाँ पे इस तरीके से जो है आपको आउटपुट देखने को मिलेगा। पहली बार में जो है वो आपका हंड्रेड आएगा, क्योंकि टेन इंटू टेन हंड्रेड हो गया। इसी तरीके से नेक्स्ट टाइम में वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे देखिए इंक्रीमेंट हो रहा है, तो नेक्स्ट टाइम में जो आई की वैल्यू होगी वो इलेवन हो जाएगी, तो इलेवन इंटू इलेवन हो जाएगा, मतलब कि यहाँ पे वन ट्वेंटी वन आ जाएगा। इसके बाद में ट्वेल्व हो जाएगी, तो ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व हो जाएगा। इस तरीके से जो यहाँ पे देखिए सारे नंबर्स का आउटपुट आपको देखने को मिल रहा है, मतलब कि उस नंबर को उसी नंबर से मल्टीप्लाई यहाँ पे कर दिया गया है, क्योंकि आई इंटू आई करा है। और इसके बाद में देखिए नेक्स्ट टाइम में जब वैल्यू आपकी यहाँ पे ट्वेंटी जाएगी, इस तरीके से इंक्रीमेंट होती चली जाएगी, जब ट्वेंटी जाएगी तो यहाँ पे कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और ये लूप जो है वो आपका एंड हो जाएगा। तो चलिए जल्दी से मैं आपको इसको चला के भी दिखा देता हूँ। इसको मैंने यहाँ पर कॉपी कर लिया और चलते हैं आईडीएलई में। तो देखिए यहाँ पे आईडीएलई में पेस्ट कर देता हूँ उस कोड को, ये मैंने पेस्ट कर दिया, इसको सेव करता हूँ मैं और रन करता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये आउटपुट आपका आ गया है। तो आई होप आप लोगों को ये प्रोग्राम भी समझ में आ गया होगा। तो चलिए while loop से रिलेटेड कुछ और प्रोग्राम देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए एक प्रोग्राम ये रहा। तो इस प्रोग्राम में बोला गया है to print the multiples of three and their sum in the range ten to thirty, मतलब कि टेन से थर्टी की रेंज में जो भी थ्री के मल्टीपल्स हैं उनको प्रिंट कराना है और उनका सम भी आपको प्रिंट करवाना है। तो इस काम को करने के लिए यहाँ पे प्रोग्राम आपको बनाना है with the help of while loop. तो इस काम को किस तरीके से करेंगे, मतलब कि इसका जो कोड होगा वो क्या रहेगा, यहाँ पे देखिए ये जो है इसका कोड रहेगा। अब इस कोड को मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि ये जो कोड है वो किस तरीके से वर्क कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए इस कोड में क्या हो रहा है, सबसे पहले आई और एस के नाम से दो वेरिएबल बनाए गए हैं और यहाँ पे आई की वैल्यू रखी है टेन और एस की वैल्यू रखी है जीरो। इसके बाद में यहाँ पे while loop लगाया है और while loop में बोला है आई लेस देन और इक्वल थर्टी, मतलब कि जो आई की वैल्यू है, जो यहाँ पे वेरिएबल है इसकी जो वैल्यू है वो जब तक कि थर्टी से लेस देन हो या फिर थर्टी के इक्वल हो तो ये लूप जो है वो हमारा चले। और जब ये लूप चलेगा तो क्या होगा, इसके अंदर का जो कोड है वो भी एग्जीक्यूट होगा। अब इस कोड में देखिए अंदर क्या बोल रखा है, इस लूप के अंदर यहाँ पे बोला गया है if I modulus three equal equal zero, मतलब कि जो आई की वैल्यू होगी यहाँ पे अगर वो डिवाइड होती है थ्री से और उसका रिमाइंडर जो है वो जीरो आता है तो उस केस में आई को प्रिंट कर दो और साथ ही साथ क्या करो, जो एस वाला वेरिएबल है उसमें क्या करो, आई की वैल्यू को प्लस कर दो। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एस प्लस इक्वल आई, तो इसका मतलब होता है एस इक्वल और एस प्लस आई, यहाँ पे इसका मतलब ये हुआ। तो ये शॉर्ट हैंड तरीका यहाँ पे यूज किया गया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे आई की वैल्यू को एस की वैल्यू में प्लस करके एस वाले वेरिएबल में स्टोर कर दो। तो यहाँ पे इस तरीके से जो आई की वैल्यू होगी वो एस वाले वेरिएबल में स्टोर हो जाएगी। और इसके बाद में देखिए यहाँ पे जो आई वाला वेरिएबल है इसकी वैल्यू इंक्रीमेंट की गई है। तो यहाँ पे क्या होगा, हर बार जो है आई की वैल्यू इंक्रीमेंट होती चली जाएगी और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे कंडीशन टेस्ट होगी। जो भी नंबर हमारे थ्री से डिविजिबल होंगे पूरी तरीके से, मतलब कि थ्री से डिविजिबल हो रहे होंगे और रिमाइंडर जीरो आ रहा होगा, तो उन नंबर्स को क्या करेगा, प्रिंट करेगा और वही नंबर को क्या करेगा, प्लस कर देगा किसमें, एस वाले वेरिएबल में। तो इस तरीके से क्या होगा, इसका आउटपुट क्या बन जाएगा, देखिए मैं आउटपुट दिखा दे रहा हूँ आपको। आउटपुट जो होगा वो हमारा इस तरीके से आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए हमने जो है यहाँ पे प्रिंट करवाया ये मैसेज और इसके बाद में एस वाले वेरिएबल को प्रिंट करवाया है। तो सिंपली ये वाला जो आउटपुट आ रहा है, मतलब कि यहाँ से लेके यहाँ तक का जो आउटपुट है वो हमारा आ रहा है इस वाले प्रिंट स्टेटमेंट की वजह से, और इसके अलावा नीचे वाला जो आउटपुट है वो आ रहा है हमारा इस वाले स्टेटमेंट की वजह से, क्योंकि हमने यहाँ पे पूरा मैसेज दिया है और एस वाले वेरिएबल को प्रिंट करवाया है। तो इसका आंसर जो है वो यहाँ पे गलत कर दिया मैंने, आएगा आपका 147। ये जो आउटपुट होगा वो 147 होगा, यहाँ पे यहाँ पे आपका 147 आ जाएगा। तो इस तरीके से ये जो है वो नंबर है जो कि आपके थ्री से डिविजिबल है, तो उन्हीं नंबर को जो है यहाँ पे प्रिंट किया जा रहा है और इन सबको अगर आप टोटल करेंगे तो आपको 147 देखने को मिलेगा। तो ये जो है इनका सम आ गया। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा किस तरीके से प्रोग्राम वर्क कर रहा है। देखिए मैं इसको आपको चला के भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो है इस प्रोग्राम को मैं कॉपी कर लेता हूँ, ये मैंने कॉपी कर लिया। अब चलते हैं आईडीएल में। तो देखिए यहाँ पे जो है उस कोड को मैं पेस्ट कर रहा हूँ, ये मैंने पेस्ट कर दिया। इसको सेव करता हूँ कंट्रोल एस से और इसको रन कर रहा हूँ।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से जो है हमारे थ्री से जो भी नंबर डिविजिबल थे वो आ गए, मतलब कि थ्री के जो मल्टीपल्स हैं वो यहाँ पे आ गए। और साथ ही साथ यहाँ पे क्या हो रहा है, देखिए स्टेटमेंट आ रहा है और यहाँ पे जो है आपका 147 देखने को आपको मिल रहा है। तो आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से ये प्रोग्राम जो है यहाँ पे वर्क कर रहा है। अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रोग्राम की। तो देखिए नेक्स्ट प्रोग्राम में बोला गया है to print the table of a number, मतलब कि किसी भी नंबर की टेबल आपको प्रिंट करवानी है with the help of while loop, तो प्रोग्राम क्या रहेगा। तो देखिए ये रहा आपका प्रोग्राम। अब इस प्रोग्राम में देखिए क्या करा गया है, यहाँ पे जो है सबसे पहले एक एन नाम से वेरिएबल लिया गया है और इसमें जो है यूजर से एक नंबर एंटर करवाया गया है कि आप जो है यहाँ पे एंटर करो किस नंबर की जो है आपको टेबल प्रिंट करानी है। तो यहाँ पे यूजर कोई भी नंबर एंटर कर देगा। इसके बाद में देखिए यहाँ पे करा गया है I equal one, मतलब कि आई के नाम से एक वेरिएबल लिया गया है जिसकी वैल्यू वन रखी गई है। इसके बाद में while loop लगाया गया है और while loop में कंडीशन दी गई है आई लेस देन और इक्वल टेन, मतलब कि जब तक आई की वैल्यू लेस देन रहे या फिर इक्वल रहे टेन के तब तक हमारा लूप चले। और लूप चले तो क्या चले लूप के अंदर, लूप के अंदर बोला गया है प्रिंट एन, मतलब जो एन की वैल्यू होगी यहाँ पे वो प्रिंट हो जाएगी। सपोज कि यूजर एंटर करता है यहाँ पे फाइव, तो फाइव एंटर करेगा तो यहाँ पे आएगा आपका पहले फाइव आएगा, मतलब कि एन की वैल्यू आ गई। इसके बाद में देखिए सिंगल कोड में जो है हमारा स्टार प्रिंट कराया गया है तो ये ऐसे ही आ जाएगा, क्योंकि सिंगल कोड या डबल कोड में हम कुछ भी देते हैं प्रिंट स्टेटमेंट में तो वो हमारी वैसे ही प्रिंट होती है। इसके बाद में आई को प्रिंट कराया गया है तो आई की वैल्यू देखिए वन हो रही है, तो फर्स्ट टाइम में जो आई की वैल्यू आएगी वो वन आ जाएगी। और इसके बाद में इक्वल का साइन है सिंगल कोड में तो ये साइन ऐसे ही आ जाएगा, क्योंकि ये हमारा सिंगल कोड में है तो ये ऐसे ही आ जाएगा। और इसके बाद में बोला गया है एन इंटू आई, मतलब कि एन की वैल्यू फाइव हो और आई की वैल्यू वन है तो यहाँ पे आपका फाइव ही आ जाएगा। तो इस तरीके से पहली बार में जो आउटपुट आएगा वो आपका ये आएगा। इसी तरीके से नेक्स्ट टाइम में जो आउटपुट आएगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर आई की वैल्यू चेंज हो जाएगी और एन की वैल्यू तो हमारी हमेशा क्या रहेगी, फाइव ही रहेगी। तो नेक्स्ट टाइम हो जाएगा फाइव और यहाँ पे इंटू ऐसी ही आएगा, ये यहाँ टू हो जाएगा, यहाँ इक्वल हो जाएगा और यहाँ पे आपका टेन हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पे हर बार में जो आई की वैल्यू होगी वो चेंज होती रहेगी और उसी के अकॉर्डिंग मल्टीप्लिकेशन होकर आपको यहाँ पे नंबर मिलते रहेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको आउटपुट दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे जो है मान लीजिए फाइव एंटर करा तो इस तरीके से आपकी पूरी टेबल आपको प्रिंट होके मिल जाएगी। तो आई होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो चलिए मैं इसको आपको चला के दिखा दे रहा हूँ। यहाँ से मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ, ये मैंने कॉपी कर लिया। अब चलते हैं आईडीएलई में। तो देखिए यहाँ पे करता हूँ मैं, उसको कर देता हूँ पेस्ट, ये मैंने पेस्ट कर दिया, इसको थोड़ा सा ऊपर ले रहा हूँ और अब इसको सेव करके रन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमसे नंबर मांग रहा है, मान लीजिए मैं एंटर कर देता हूँ फाइव, तो देखिए फाइव के केस में इस तरीके से हमारी टेबल प्रिंट हो गई है। कोई और नंबर करूँगा तो उसकी भी टेबल आ जाएगी। मैं देखिए रन करता हूँ अगेन, मान लीजिए यहाँ पे कर देता हूँ मैं 50, एंटर करता हूँ तो देखिए 50 की टेबल यहाँ पे प्रिंट हो गई है। तो कोई भी नंबर देंगे उसकी टेबल आपकी प्रिंट हो जाएगी। तो आई होप आप लोगों को ये प्रोग्राम भी समझ में आ गया होगा। अब हम बात करेंगे एक ऐसे प्रोग्राम की जहाँ पे कि आपको कोई आउटपुट नहीं मिलेगा अगर जो है कंडीशन आपकी फॉल्स हो जाती है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये रहा हमारा कोड। तो इस कोड के केस में क्या होगा, जब ये कोड चलेगा तो आपको कुछ भी आउटपुट देखने को नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा, देखिए मैं समझाता हूँ। यहाँ पे आउटपुट आपको क्यों देखने को नहीं मिलेगा। देखिए यहाँ पे बोला गया है आई की वैल्यू जो है वो टेन है और यहाँ पे कंडीशन दी गई है वाइल आई लेस देन और इक्वल वन, मतलब कि यहाँ पे जो आई की वैल्यू है वो आपकी लेस देन हो या फिर इक्वल हो टेन, तब हमारा ये लूप चले। तो इस केस में देखिए कंडीशन क्या हो रही है, यहीं पे फॉल्स हो जा रही है, मतलब कि कंडीशन तो यहीं पे फॉल्स हो गई क्योंकि आई की वैल्यू जो है वो ना ही तो लेस देन है और ना ही इक्वल है किसके, वन के। तो इसीलिए ये जो लूप है वो चलेगा ही नहीं, तो आउटपुट तो कुछ भी आने का सवाल ही नहीं होता। तो इसीलिए यहाँ पर आपको कुछ भी आउटपुट देखने को नहीं मिलेगा। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। यहाँ पे अगर आपको डाउट हो रहा है तो मैं इसको चला के भी दिखा दे रहा हूँ। देखिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ये मैंने कॉपी कर लिया। अब चलते हैं आईडीएल में। तो देखिए यहाँ पे जो है मैं उस कोड को पेस्ट कर देता हूँ, ये मैंने पेस्ट कर दिया। अब मैं इसको सेव करके रन करता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारा कोड चल गया, लेकिन आउटपुट कुछ भी नहीं आ रहा है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कोड जो है वो किस तरीके से वर्क कर रहा है। मतलब कि while loop में कंडीशन अगर आपकी फॉल्स हो गई तो आपका जो लूप के अंदर का पार्ट है वो एग्जीक्यूट नहीं होगा, मतलब कि जो लूप है वो हमारा नहीं चलेगा। अब देखिए हम डिस्कस करेंगे infinite loop को।
तो देखिए infinite loop क्या होता है। Infinite loop जो है हम ऐसे लूप को बोलते हैं जो कि आपका चलता रहता है एंडलेसली, मतलब कि ऐसा लूप जो कभी भी बंद ना हो, ऐसे लूप को हम बोलेंगे infinite loop, जो कि आपका चलता ही रहेगा। तो देखिए infinite loop जो है वो कभी-कभी हमसे मिस्टेक से भी क्रिएट हो जाता है। मिस्टेक से कैसे होगा? जब होगा आपका मिस्टेक से जबकि वहाँ पे प्रोग्राम में आपकी कोई टर्मिनेटिंग कंडीशन ना हो। मान लीजिए आपने लूप लगाया है और उसमें जो आपने कोई टर्मिनेटिंग कंडीशन नहीं दी है, तो उस केस में आपका infinite loop क्रिएट हो जाएगा। और कई बार जो है हम जानबूझ के भी infinite loop को क्रिएट करते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं infinite loop की, कि इसका प्रोग्राम किस तरीके से रहेगा। तो देखिए अगर मैं बात करूं प्रोग्राम की, तो यहाँ पे आप लोग इस प्रोग्राम को देख सकते हैं। इस प्रोग्राम में अगर हम बात करें तो ये infinite loop क्रिएट कर रहा है। क्यों हो रहा है? देखिए यहाँ पे जो है कोई भी ऐसी कंडीशन नहीं है जो कि इस लूप को रोक सके, क्योंकि यहाँ पे देखिए बोला गया है वाइल आई ग्रेटर देन और इक्वल वन, मतलब कि आई वाला जो वेरिएबल है इसकी वैल्यू जब तक वन से ज़्यादा हो या वन के इक्वल हो तब तक हमारा ये लूप चलता रहे। तो ये लूप देखिए आपका चलता ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पे हम प्रिंट कर रहे हैं आई को, तो आई प्रिंट होता चला जाएगा और ये कंडीशन देखिए कभी भी फॉल्स नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे जो है इंक्रीमेंट हो रहा है। तो इंक्रीमेंट का मतलब है इलेवन होगी, ट्वेल्व होगी, मतलब वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। और यहाँ पे देखिए हर बार कंडीशन ट्रू होगी, क्योंकि नंबर जो है आपके इंक्रीजिंग ऑर्डर में आएंगे, ना कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में। तो ये कंडीशन कभी भी फॉल्स नहीं होगी, तो इसीलिए यहाँ पे नंबर आपके प्रिंट होते चले जाएंगे। ये आपका प्रोग्राम चलता ही रहेगा इस तरीके से, जो आपको नंबर जनरेट करके देता रहेगा। चलिए मैं इस प्रोग्राम को आपको चला के भी दिखा देता हूँ। मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ये मैंने कॉपी कर लिया। आईडीएल में चलते हैं।
देखिए यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ मैं, ये मैंने पेस्ट कर दिया। अब मैं इसको सेव करता हूँ और इसको रन करता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लूप जो हमारा चल रहा है, ये infinite loop क्रिएट हो गया है। ये इस तरीके से नंबर को प्रिंट करता चला जाएगा। आप जो है computer को पूरे दिन छोड़ देंगे तो पूरे दिन ये नंबर को जनरेट करता ही रहेगा। ये infinite loop क्रिएट हो गया है। I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा। अब देखिए बात करते हैं कि कई बार जो हम जानबूझ के भी लूप को क्रिएट करना चाहते हैं, मतलब कि जो infinite loop है उसको आप जानबूझ के भी क्रिएट कर सकते हैं। तो जानबूझ के किस तरीके से क्रिएट करेंगे, देखिए जानबूझ के क्रिएट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ट्रू लिख देंगे। पहले मैं इस लूप में जो कंडीशन सही कर देता हूँ, मान लीजिए मैं यहाँ कर देता हूँ माइनस। अब देखिए हमारा लूप जो है यहाँ पे रुक जाएगा। देखिए मैं रन करता हूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं टेन के बाद में जो है ये नाइन प्रिंट कर रहा है, सेवन कर रहा है, इस तरीके से वन के बाद में रुक जा रहा है, क्योंकि वन के बाद में जो वैल्यू आएगी जीरो आएगी, क्योंकि यहाँ पे डिक्रीमेंट मैंने कर दिया है। तो इस तरीके से यहाँ पे कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और ये रुक जाएगा। अब देखिए अगर मैं जो है यहाँ पे ट्रू कर दूँ, मान लीजिए मैं कर देता हूँ यहाँ पे ट्रू, ट्रू। अब देखिए ट्रू करने पे क्या होगा, ये infinite loop क्रिएट होगा। मैं देखिए रन कराता हूँ यहाँ पे, स्पेलिंग गलत हो गई है यहाँ पे वाइल की, आई हटा दे रहा हूँ। अब मैं इसको रन करता हूँ तो यहाँ पे देखिए आपका ये जो लूप है वो चलता ही जा रहा है, जबकि मैंने जो है डिक्रीमेंट कर दिया लेकिन फिर भी ये लूप चलता ही जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो है मैंने कंडीशन दे रखी है वाइल ट्रू, मतलब कि ये जो लूप है वो अब आपका infinite loop क्रिएट हो गया है। तो इस तरीके से जो आप जानबूझ के भी infinite loop को क्रिएट कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को infinite loop का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं loop else statement की, कि लूप में जो है हम एल्स पार्ट भी लगा सकते हैं। तो देखिए एल्स पार्ट का काम क्या होता है, जो एल्स ब्लॉक होता है वो आपका ऑप्शनल होता है, मतलब कि आपका मन है, अगर आप चाहते हैं इसको लगाना तो लगा सकते हैं, अदरवाइज ये मैंडेटरी नहीं होता है। इसका काम क्या होता है, ये बस चेक करने के लिए होता है कि जो लूप है वो प्रॉपर तरीके से चला है या नहीं चला है, मतलब कि जो स्टेटमेंट उसके अंदर एग्जीक्यूट होने थे वो प्रॉपर तरीके से एग्जीक्यूट हुए हैं या नहीं हुए हैं, कोई स्टेप जो है उसने स्किप तो नहीं किया है। तो इस चीज़ को चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, एल्स स्टेटमेंट को लगा देते हैं। देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पे ये एग्जाम्पल देखिए, तो इस एग्जाम्पल में देखिए यहाँ पे जो है ए और बी के नाम से वेरिएबल है, जिसमें यहाँ पे दो नंबर्स एंटर करवाए हैं, मतलब कि लोअर लिमिट और अपर लिमिट को एंटर करवाया है। फिर यहाँ पे इवन के नाम से वेरिएबल लिया है, ऑड के नाम से लिया है, और फिर यहाँ पे लूप लगाया है for I in range A comma B plus one, मतलब कि ए से स्टार्टिंग होगी, जो यहाँ नंबर आएगा वहाँ से स्टार्टिंग होगी, और जो यहाँ पे ऑड वाले वेरिएबल में नंबर आएगा ये वहाँ तक चलेगा, क्योंकि यहाँ पे कर दिया है बी प्लस वन, तो जो भी नंबर आएगा उसमें प्लस वन हो जाएगा। अब यहाँ पे बोला गया है कि जो भी आई के पास वैल्यू आए, क्योंकि यहाँ से क्या होगा, एक एक वैल्यू आई के पास आएगी, तो बोल रहे हैं कि आई के पास में जो वैल्यू आती है अगर वो दो से डिविजिबल है और उसका रिमाइंडर जीरो आता है तब तो इवन वाले वेरिएबल में प्लस कर दो उसकी वैल्यू को, और अदरवाइज क्या करो, ऑड वाले वेरिएबल में प्लस करो। और इसके बाद में देखिए यहाँ पे एल्स स्टेटमेंट लगाया है और यहाँ पे बोला गया है कि जो लूप है वो टर्मिनेट आपका सक्सेसफुली हो गया है। इसके बाद में ये स्टेटमेंट प्रिंट कराया। तो यहाँ पे जो लूप है अगर प्रॉपर तरीके से वर्क करेगा तभी ये जो है एल्स वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। अभी इस केस में अगर हम बात करें तो लूप जो हमारा परफेक्टली वर्क कर रहा है और यहाँ पे स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएंगे। जैसे इस प्रोग्राम को चलाएंगे तो इस तरीके से आउटपुट आएगा। मान लीजिए हमने पहला नंबर टेन करा, सेकंड नंबर जो है ट्वेंटी करा और उसके बाद में देखिए जैसे एंटर करेंगे तो यहाँ पे ये वाला मैसेज आएगा लूप टर्मिनेट सक्सेसफुली, मतलब कि जो लूप है वो हमारा सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हुआ है। और उसके बाद में यहाँ पे देखिए आउटपुट आपको देखने को मिल जाएगा, इवन नंबर का आउटपुट देखने को मिल जाएगा और ऑड नंबर का आउटपुट देखने को मिल जाएगा। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि लूप एल्स किस तरीके से वर्क करता है। देखिए हो सकता है कुछ डाउट आपका रह रहा हो तो देखिए मैं और क्लियर करता हूँ उसको। यहाँ पे देखिए इस एग्जाम्पल से समझिए, मैंने यहाँ पे सिंपली करा क्या है, मैंने एक लूप लगाया है for I in range one comma ten. तो वन से जो है टेन तक की रेंज बनेगी, मतलब कि आई वाले वेरिएबल के पास में वन से नाइन तक के जाएंगे, क्योंकि टेन तो इंक्लूड होगा नहीं। ये हम लोगों को ऑलरेडी पता है कि यहाँ पे जो अपर लिमिट होती है, जो भी यहाँ वाला नंबर होता है वो इंक्लूड नहीं होता, उससे कम तक रहता है। तो यहाँ पर आई वाले वेरिएबल के पास में वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, मतलब कि नाइन तक के नंबर आएंगे और उसके बाद में ये लूप एंड हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो है वन से नाइन तक के नंबर आ जाएंगे और उसके बाद में एल्स पार्ट एग्जीक्यूट होगा और लिख के आ जाएगा लूप टर्मिनेट सक्सेसफुली, मतलब कि यहाँ पे इस तरीके से आउटपुट देखने को आपको मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो लूप है वो प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है। अब मान लीजिए लूप जो है प्रॉपर तरीके से वर्क ना करे, उस केस में क्या होगा। देखिए यहाँ पे मैंने क्या करा है, बाकी कोड जो है बिल्कुल सेम है, बस मैंने क्या करा है यहाँ पे कंडीशन लगाई है कि जैसे ही जो है यहाँ पे वैल्यू हो कितनी, आई की जो वैल्यू है वो फाइव हो, तो उस केस में ये लूप जो है वो ब्रेक हो जाए। तो इस केस में देखिए क्या होगा, जो ये वाला एल्स पार्ट है ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। ये एल्स पार्ट आपका एग्जीक्यूट तभी होता है जब हमारा जो लूप है वो प्रॉपर तरीके से पूरा चलता है। अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे हम ब्रेक कर रहे हैं लूप को कि जैसी वैल्यू फाइव हो उस केस में क्या हो, हमारा लूप ब्रेक हो जाए, मतलब कि रुक जाए। तो यहाँ पे क्या होगा, नंबर वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा और फाइव आएगा, मतलब कि उसके आगे के जो नंबर है वो नहीं आएंगे, क्योंकि लूप जो है वो फाइव पे जाके ब्रेक हो रहा है। तो इस केस में देखिए एल्स पार्ट एग्जीक्यूट नहीं होगा। ये बताएगा आपको कि यहाँ पे जो आपका लूप चला है वो प्रॉपर तरीके से नहीं चला है, वो बीच में जो है ब्रेक हो गया है। देखिए मैं दिखाता हूँ आउटपुट, आप जैसे इसको चलाएंगे तो इतना आउटपुट आपको देखने को मिलेगा, वन से लेके फाइव तक के नंबर आएंगे और आपको ये वाला स्टेटमेंट देखने को नहीं मिलेगा। जबकि पिछले वाले प्रोग्राम में देखिए क्या हो रहा था, मैंने यहाँ पे दिखाया था आपको, इसमें देखिए पहले आ रहे हैं नंबर, सारे के सारे नंबर आ रहे हैं, उसके बाद में देखिए यहाँ पे आ रहा है लूप टर्मिनेट सक्सेसफुली। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से वर्क करता है। देखिए मैं इसको चला के भी दिखा देता हूँ आप लोगों को। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ये मैंने कॉपी कर लिया। चलते हैं आइडियली में। देखिए यहाँ पे जो है मैं उसको पेस्ट कर रहा हूँ, ये मैंने पेस्ट कर दिया। अब इसको सेव करके मैं रन करता हूँ, कंट्रोल से सेव कर दिया, मैं रन करता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सारे के सारे नंबर आ रहे हैं और यहाँ पे ये मैसेज भी आ रहा है कि जो लूप है वो हमारा टर्मिनेट हुआ है सक्सेसफुली। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, अगर मैं लगा दूँ कंडीशन, मैं लगाता हूँ इफ़ आई इक्वल इक्वल सपोज मैं सिक्स कर देता हूँ और यहाँ कर देता हूँ इसके बाद में ब्रेक। ब्रेक एक स्टेटमेंट होता है जो कि लूप को ब्रेक करने का काम करता है। देखिए यहाँ पे जो है मैं इसको रन करता हूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आउटपुट बस इतना आ रहा है और यहाँ पे जो एल्स पार्ट वाला आउटपुट है वो आपको देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि हमारा लूप जो है वो प्रॉपर तरीके से नहीं चला है। तो यही काम होता है loop else statement का, मतलब कि जो भी हमारा लूप होगा अगर वो प्रॉपर तरीके से चला है तब तो हमारा एल्स वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। और जो एल्स पार्ट है वो आप for loop में भी लगा सकते हैं, while loop में भी लगा सकते हैं। तो आई होप आप लोग को सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो स्टूडेंट इसी के साथ जो है आपका ये चैप्टर जो है पूरा कंप्लीट हो गया है। मैंने जो है इस चैप्टर की सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन कर दी हैं। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ गए होंगे। So student that's it for this video, thanks for watching.